हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, करने वाले हैं आज हम नमक की, बस थोड़ा सा नमक, थोड़े से अपने काफ़ी है मुझे खाक में बदलने के लिए। एक नमक से आप किसी को, इंसान को आबाद भी कर सकते हैं, वहीं बर्बाद भी कर सकते हैं। दोस्तों, नमक जितना ज़रूरी है इंग्रेडिएंट हमारे किचन के लिए, उतना ही ज़रूरी है हमारे जीवन में, हमारे ज्योतिष के लिए, हमारे वास्तु के लिए। बेशक थोड़ा सा ही नमक क्यों ना हो, ये जितना खाने का स्वाद बदलता है उतना ही ज़िंदगी का स्वाद भी बदल देता है। और आपने अक्सर सुना ही होगा कि नमक के पानी से आप पोछा लगाइए, नमक से ये कीजिए, नमक से वो कीजिए। अक्सर आपने देखा होगा वीडियोस में नमक की बातें मैं और दूसरे भी जो ज्योतिष होते हैं वो सभी बताते रहते हैं, क्योंकि नमक में एक विशेष अट्रैक्शन पावर होता है, आकर्षण शक्ति होती है, जिसकी विशेषता के दम पर नमक ना केवल नॉर्मल वास्तु दोषों को हटाने में काम आता है, बल्कि खास तांत्रिक प्रयोगों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इससे किसी से भी अपनी बात मनवाई जा सकती है, यानी किसी को भी वश में किया जा सकता है और करोड़पति तक एक इंसान को बना सकता है। जनरली इसका इस्तेमाल जब हम ज्योतिष में करते हैं तो घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर भगाने के लिए करते हैं और ऐसे चमत्कारी उपाय होते हैं जिन्हें जानकर शायद आप हैरान हो जाएंगे। जब हम ज्योतिष में यूज़ करते हैं तो बेस्ट हम सेंधा नमक मानते हैं, जिसे पहाड़ी नमक भी कहा जाता है। और जनरली जब ज्योतिष की बात करें तो नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। कुछ लोग राहु का प्रतीक भी मानते हैं। और नमक के जितने फायदे होते हैं जो हमारे पूरे घर को सुख समृद्धि लाते हैं, वहीं नमक को यदि आप सुख समृद्धि लाने के लिए किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो ये चंद्र और शनि का मिलन हो जाता है और आपको बर्बाद भी कर सकता है। यही रोग और शोक का कारण भी बनता है। इसीलिए आपने देखा होगा अक्सर बड़े बुजुर्गों को हमेशा मना करते होंगे कि मसाले के डब्बे में नमक मत रखो, स्टील के डब्बे में नमक मत रखो, लोहे में नमक मत रखो, ये आपको नहीं करना चाहिए। प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए, सिर्फ कांच के पात्र में हमेशा नमक को रखना चाहिए। ये बुरा असर नहीं देता है, क्योंकि दोनों ही राहु के कारक चीज़ें मानी जाती है। इसीलिए कहते हैं ना कि वॉशरूम में आप अगर नमक भर के कांच के प्याले में रखते हैं या स्नान घर में, तो इससे घर का वास्तु दोष भी दूर होता है, इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए साइंटिफिकली जो सूक्ष्म कीटाणु होते हैं जिन्हें हम आंखों से नहीं देख पाते, उनका भी नाश होता है। नमक को कभी भी सीधे-सीधे किसी हाथ में, किसी इंसान के हाथ में नहीं देना चाहिए। इवन नमक का पैकेट भी देने से बचना चाहिए। इससे भी कहते हैं कि मनुष्य के संबंध खराब होते हैं, क्योंकि एक दूसरे को हम राहु गिफ्ट कर रहे हैं। दरिद्रता अगर आपके घर पे ज़्यादा आ रही है तो इसके लिए भी सप्ताह को एक बार मैं बताती हूँ कि आप सप्ताह के हर रोज़ सिर्फ गुरुवार के दिन छोड़ लीजिए, आप नमक मत डालिए पानी में, बाकी पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा सा खड़ा नमक या समुद्री नमक जिसको कहते हैं वो आप मिला लीजिए, या नॉर्मल नमक भी मिला सकते हैं। इससे भी आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है।
यदि आपको लगता है कि आपके घर में नेगेटिविटी ज़्यादा है, हर वक्त घर का माहौल ख़राब रहता है, कलेश होता है, तो आपको अपने घर में अगर कांच के बोल में नहीं रख सकते तो छोटी शीशी में नमक भर करके आपको उसको अपने घर के टॉयलेट में रखना चाहिए। घर के चाहे किसी कोने में, अगर घर के वॉशरूम में नहीं रख सकते तो किसी भी कोने में रख दे शीशे के बर्तन में नमक भरकर। इससे भी घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा और कोई भी कलेश आदि है उसका निवारण होता है। समय समय पर एक महीने के अंतराल पे इसको बदलते रहें और नकारात्मक ऊर्जा को खत्म करने के लिए आपको डली वाला नमक, जो साबुत नमक होता है वो यूज़ करें, वो ज़्यादा बेटर होता है। आप चाहें तो मुख्य द्वार पर भी आप लाल रंग के कपड़े में नमक को बांध करके आप इसको लटका सकते हैं। अगर आपको लगता है जैसे घर पे कलेश ज़्यादा है, दुर्भाग्य सभी लोगों का ज़्यादा है या किसी ने कुछ किया धरा है, तो मुख्य द्वार पर लाल रंग के कपड़े में बांध करके डली वाला नमक ले लीजिए। डली वाला ना मिले तो जो नमक है वो ही लीजिए और उसको आप बांध दीजिए। इससे भूत प्रेत जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं वो घर पे प्रवेश नहीं कर पाती। किसी ने कुछ किया धरा है वो नहीं प्रवेश करता। इसी प्रकार से आपके प्लांट हो, आपका दुकान हो, इसमें भी मेन गेट पे या फिर तिजोरी के ऊपर आपको नमक लटकाना चाहिए। इससे भी व्यापार में दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति होने लगती है। घर में खासकर धन का प्रवाह बनाए रखने के लिए आपको कांच के गिलास में पानी लेना चाहिए और उसमें नमक मिला करके जो घर का नैऋत्य कोण है, यानी कि south west corner of the जो हाउस है, वहाँ पर आप इसे कोने में रख दें और उसके पीछे लाल रंग का एक बल्ब लगा सकते हैं। रॉक Salt लैम्प भी आते हैं आजकल, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और जब भी पानी सूखे तो उस गिलास को साफ करके दोबारा नमक का पानी मिला करके उसको भर देना चाहिए। नमक को कांच के पात्र में जब आप रखते हैं कहीं भी, चाहे घर के किचन में भी, उसमें हमेशा चार पांच लौंग आप डाल करके रखें। इससे भी धन की आवक शुरू होती है, घर में बरकत बनी रहती है और जहां नमक में सुगंध बनी रहती है वहीं इस उपाय से धन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, दोस्ती और दुश्मनी दोनों ऐसे रिश्ते होते हैं जो बनाने नहीं पड़ते। जिनसे दोस्ती होनी होती है एक सेकंड में हो जाती है और दुश्मनी भी होती है तो ऐसे ही होती है, जो खास दोस्त होते हैं कभी-कभी उनसे भी दुश्मनी हो जाती है, खासकर अपने जो होते हैं उनसे दुश्मनी ज़्यादा जल्दी होती है। दुश्मन आपके पीछे कोई हाथ धो करके पड़ गया है तो आपको नमक की मदद लेनी चाहिए, आप उससे निजात पा सकते हैं। सबसे पहले आपको एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेना चाहिए और शाम के समय उसे अपने सिर के ऊपर से तीन बार घुमा करके घर के बाहर फेंक देना चाहिए। आप ध्यान रखें, तीन दिन तक लगातार अगर इस उपाय को आप करते हैं तो दुश्मन की कोशिशें अपने आप विफल होने लगती है।
इसके अलावा हर कोई जानता ही है नमक राई का जो बहुत ही फेमस उपाय है, घर घर में बच्चे जब छोटे होते हैं या किसी पे भी कुछ होता है तो सात नमक की डली और सात राई के दाने, सात लाल मिर्च लेकर के जिस पर भी लगता है कि मनुष्य के ऊपर या बच्चे के ऊपर कोई वशीकरण हुआ है, जादू टोना टोटका आदि हुआ है, बुरी नज़र लगी है, उसके सिर से सात बार आपको उल्टी दिशा में घुमाना चाहिए और फिर अग्नि में इसको जला देना चाहिए। कई लोग गैस पे जलाते हैं, पर प्रेफरेबल होता है कि आम की लकड़ी या गोबर के कंडे होते हैं उसके ऊपर आपको जलाना चाहिए। और फिर ये काम जो पूरा काम आप करते हैं ये अपने बाएं हाथ से करना चाहिए। आप देखेंगे जल्दी ही इसका असर आपको मिलता है। दोस्तों, अगर आपके घर पे छोटा बच्चा है तो उसको आपको नमक के पानी से समय-समय पर ना नहलाना चाहिए। एक तो इससे साइंटिफिकली कोई भी एलर्जी संबंधी बीमारियां नहीं होती है, और यदि आपको लगता है कि बच्चे को किसी की बुरी नज़र लग रही है, समझ नहीं आ रहा, तो घबराना नहीं है। ये सरल सा उपाय आपको करना चाहिए। एक चुटकी नमक पानी में मिलाएं और उस पानी से आप अपने बच्चे को नहलाएं। कम से कम एक हफ्ते एक, एक हफ्ते में एक बार ये काम कीजिए, आपके बच्चे को नज़र नहीं लगेगी। खुद भी आप कर सकते हैं ये उपाय कि चुटकी भर नमक मिलाकर रात को सोने से पहले यदि आप इस पानी से हाथ मुंह धोते हैं तो एक तरफ तो नींद तो अच्छी आती है, साथ ही साथ नकारात्मक शक्तियां खत्म होती है, मन का तनाव दूर होता है और नींद भी अच्छी आती है। दोस्तों, आपको बता दूं, आप चाहे तो बेडरूम में अपने नैऋत्य कोण में यूजुअली बेडरूम माना जाता है, तो आप बेडरूम में अपने रॉक सॉल्ट लैम्प भी रख सकते हैं, ये भी अच्छा होता है। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि इस तरह से नमक से ये तो हुए छोटे-छोटे कॉमन से उपाय जो अक्सर शायद सभी लोग जानते हैं, लेकिन अपनी बात मनवाने के लिए या वश करने, वश में करने के लिए भी नमक बहुत ही पॉपुलर होता है। इसके द्वारा आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। जैसे आपके कोई गर्लफ्रेंड हो या बॉयफ्रेंड हो, आप उनको वश में कर सकते हैं। आपके पति कहीं और चले गए हों, आपकी बात नहीं मानते हों, तो आप उनको वश में कर सकते हैं। जिसको भी चाहें आप अपनी बात मनवाना चाहते हो, गुलाम बना के रखना चाहते हो, तो आप नमक का प्रयोग कर सकते हैं। आप अगर अपने ऑफिस में पूरी मेहनत और शिद्दत के साथ काम करते हैं, लेकिन उसके बाद भी आपको प्रमोशन नहीं मिलता, सफलता नहीं मिलती। कई बार कई लोगों की शादीशुदा ज़िंदगी छोटी-छोटी बातों के कारण टूट जाती है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान होते हैं। तो ऐसे में जिसे आप प्यार करते हैं या फिर कोई भटक गया है अपने जीवन से, जिसे आपके पति हैं या पत्नी हैं, किसी और के कंट्रोल में आ गए हैं, तो ऐसे में आप अपने प्यार को वश में कर सकते हैं। और इसके अलावा अपने बॉस हो या घर में भी आप कोई भी मेंबर है, सास ससुर है या बहू है या कोई भी आप, कोई भी रिलेटिव है, उनको भी आप अपने नमक के द्वारा वशीकरण कर सकते हैं। बस आपको जिसको भी वश में करना है उसके लिए सबसे पहले अपने दाहिने हाथ में थोड़ा सा नमक लेना है। ओम भगवती भागम भागी देवी प्यारे, फिर उस व्यक्ति का नाम बोले जिस पर आप वशीकरण करना चाहते हैं। Let's suppose मैं जूली को वश में करना चाहती हूँ, तो मैं बोलूँगी ओम भगवती भागम भागी देवी प्यारे जूली मुझसे वशी करा करा स्वाहा।
आपको जूली नहीं बोलना है, जूली के जगह पर जिसको आप वश में करना चाहते हैं उनका नाम बोलना है। कैसे बोलेंगे? ओम भगवती भागम भागी देवी प्यारे जूली मुझसे वशी करा करा स्वाहा। फिर मंत्र का जप करने के बाद जो भी नमक आपने हाथ में लिया है उसको किसी भी खाने पीने की चीज़ में डाल करके आप उस व्यक्ति को खिला दें जिनको आप कंट्रोल में करना चाहते हैं। अगर आपके मन में उस व्यक्ति के लिए कोई बुरी भावना, कोई बुरे विचार नहीं है और आपने अपने अधिकार के लिए इस काम को किया है पूरी श्रद्धा और लगन के साथ, तो ये ज़रूर सफल होगी और वो व्यक्ति आपके कंट्रोल में आएगा, आपकी बात मानना शुरू कर देगा। दोस्तों, नमक के द्वारा आसानी से किसी से भी अपनी बात मनवाई जा सकती है, यानी किसी को भी अपने वश में किया जा सकता है और अपने प्यार हो या अपने दुश्मन हो, ये कोई के ऊपर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एक और आपको बताऊंगी कि गुरुवार के दिन ये उपाय किया जाता है। अगर किसी को वश में करना चाहते हैं, किसी से बात मनवाना चाहते हैं, तो थोड़ा सा नमक ले लें और उसके बाद जो मंत्र बताऊंगी, ओम भगवती भागम भागी देवी प्यारे डैश मुझसे वशी करा करा स्वाहा। इस प्रकार का ये जो मंत्र है इससे सात बार बोल करके नमक को आपको अभिमंत्रित कर लेना है। खासकर ट्राई करें कि सेंधा नमक हो, सेंधा नमक आप यूज़ करें, ढेली वाला नमक जो आता है सेंधा नमक वो यूज़ कीजिए, ये बेस्ट होता है। खासकर इस उपाय को अगर आप कृष्ण पक्ष के गुरुवार को करते हैं तो ये ज़्यादा लाभकारी होता है। और मंत्र जप के लिए सच्चे सफ़ेद मोती की जो माला आती है, अगर वो आपके पास है या कोई भी सफ़ेद माला, स्फटिक आदि की माला से आप ये मंत्रों का जप करेंगे तो ये ज़्यादा जल्दी आपके लिए काम करता है। अगर नहीं अफोर्ड कर सकते या नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, और उंगलियों पे गिन करके इस मंत्र को जपें। लेकिन अगर सच्चे मोती की माला से करेंगे या फिर सफ़ेद माला से करते हैं जप, तो ये ज़्यादा जल्दी काम करता है। ध्यान रखें, इस उपाय को करते वक्त सफ़ेद रंग के वस्त्रों का धारण करें और नमक में बहुत ही खास आकर्षण शक्ति होती है, जिसकी वजह से आप कोई भी नमक का काम करते हैं तो ये बहुत जल्दी लोगों को अपने कंट्रोल में करना है। खासकर जो लोग भी अपनी प्रेमिका आदि को या पत्नी को वशीकरण करना चाहते हैं, फीमेल को वश में करना चाहते हैं, तो 12 बजे के बाद आप उस दिशा में मुख करके बैठ जाइए जिस दिशा में आपके जो भी प्रेमी प्रेमिका या जिसको भी आप लेडी को वश में करना चाहते हैं उनका घर हो। फिर अपने बाएं हाथ में एक चुटकी नमक ले लें और दाहिने हाथ में रुद्राक्ष की माला से आप 108 बार मंत्रों का जप करें। फिर इस नमक को किसी खाने की चीज़ में मिलाकर अपनी प्रेमिका आदि को खिला देना है। ध्यान रखें, मंत्र का जप करते समय नीले या काले रंग का आसन आपको बिछाना चाहिए और नीले या काले रंग का वस्त्र ही धारण करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी प्रेमिका आपके वश में हो जाती है।
आप चाहें तो एक चुटकी नमक लेकर के एक नमक रमता माता, दूसरा नमक विरह से आता, तीसरा नमक औरी बौरी, चौथा नमक रहे कर चोरी। यह नमक अमुक खाए, अमुक को छोड़ दूसरा नहीं जाए। दुहाई पीर औलिया की जो कहे तो सुने, दुहाई गौरा पार्वती की, दुहाई कामाख्या देवी की, दुहाई गुरु गोरखनाथ की। इस मंत्र को आपको इक्यावन बार बोल करके नमक को सिद्ध करना है। फिर इस मंत्र का जप करने के बाद नमक को खाने पीने की चीज़ में मिला करके उस व्यक्ति को खिला देना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा वश में करना चाहते हैं, इसके लिए आप सेंधा नमक में कबूतर की जो बीट होती है उसको मिला करके भी आप बारीक पीस लिए और इस चूरन को शहद में मिला करके अपने फॉरहेड पर आप तिलक लगा करके उस व्यक्ति के सामने जाते हैं जिसे आप वश में करना चाहते हैं, तो भी ये इसको करने से वो व्यक्ति आपके वश में आ जाता है। दोस्तों, हमारे ज्योतिष में नमक के बहुत सारे उपाय बताए गए हैं जिनका इस्तेमाल करके हम अपने जीवन की बहुत सारी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, धन का प्रवाह बनाए रख सकते हैं और साथ ही साथ आप रोग से मुक्ति के लिए भी नमक का उपयोग कर सकते हैं। किसी भी पर्सन को जो बहुत समय से बीमार चल रहा है उसके सिर के पास कांच के बर्तन में नमक भर के रखें और हर हफ्ते नमक को बदलते रहें। इससे भी आपके बहुत सारे कष्ट दूर होते हैं। तो दोस्तों, आज मैंने आपको बताया है नमक से किस प्रकार आप लोगों से अपनी बात मनवा सकते हैं और व्यक्ति पर लगी हुई बुरी नज़र को उतारने का काम कैसे कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों को हटाने के लिए और अपने घर में सकारात्मकता बनाकर रखने के लिए थोड़े से नमक का इस्तेमाल कैसे आप कर सकते हैं। नमक हमारे मन की खिन्नता को, भय को, चिंता को, सभी को दूर करता है और इस उपाय को करके आप, आप भी अपने घर से नेगेटिव एनर्जी को हटाकर पॉजिटिविटी का वास कर सकते हैं। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे जो भी लगता है बहुत दिनों से परेशान हैं, निगेटिविटी से परेशान हो चुके हैं, घर में बहुत सारे उपाय पूजा पाठ करने के बाद में भी आपके बहुत सारे बिगड़े हुए काम पड़े हुए हैं, बन नहीं रहे हैं, ऐसे में एक बार नमक का उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। अगर लगता है आपका प्यार आपसे दूर जा रहा है, आपके पति पत्नी आपसे दूर जा रहे हैं, आपके बॉस, आप बहुत मेहनत से काम करते हैं, आपके कोलीग्स बहुत मेहनत से काम करते हैं, आप अपनी सासू माँ को मनाते मनाते हार चुकी हैं या अपनी बहू को प्यार देते देते थक चुकी हैं लेकिन वो आपके करीब नहीं आती, तो आपको नमक का ये उपाय एक बार ज़रूर करना चाहिए। Take care friends, love you all. जय माता दी। सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रह सकें। और हाँ दोस्तों, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Take care friends, love you all. जय माता दी। बम बम भोलेनाथ की।